और हम लोग देखेंगे आज पार्ट नमबर थाड बार्ट टो तक हम लोग पहले क्लास में देख चुके हैं और जो लोग नए हैं तो आप सर्च करना टेरिग्राम पे त्रीगीतम सर्च करोगे ग्रूप मिलेगा त्रीगीतम 4AM Club इसको आप लोग जोईन कर सकते हो यहां पर आप practice कर सकते हो quizzes के और यह जो practice batch आपका completely different है जिसमें मैं क्या करता हूँ लोगों को personally WhatsApp के थो पहले तो task देता हूँ task आप जैसे complete करते हो उसी task के basis पर online test भी होते हैं आपके और इसका नाम है personal guidance तो इसको जोईन करने के लिए आपको क्या करना होगा कि इस पर message करना होगा personal guidance आप simply लिखो गे personal guidance मैं आपको बता दूगा क्या procedure है उसके जोईन करने के कुछ पैसे भी उसमें pay करने होते हैं क्योंकि online test create करने में काफी ज्यादा मेहनत भी है और काफी ज्यादा time taking भी होता है वो तो इसको आप जोईन कर सकते हो इस message पे इस पे आप message कर सकते हो ठीक है यह WhatsApp का नंबर है call आप बिल्कुल करना जब तक मैं आपको मौका ना दू और सबको मौका देता ही हूं call करने का है ना अब ज्यादा बात करते हैं देखो 20 तक हम लोग देख चुके हैं आज हम लोग कीस से देखने जाएगे ठीक है तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि कि किसका क्या मतलब होता है यहां परायोइज का मतलब होता कैसा मतलब बीना प्रोफ का किसी के उपर चार्ज करना चार्ज का मतलब भी होता है आरोब लगाना अभी योग लगाना अब यह देखी एकमे का मतलब होता है टॉप नेकल अपैक्स सबका एकह replied होता एक मिलंग होता क्या है इसका मतलब होता है शीखर, चरम बिंदू, जो कहते हैं, बिलकुल उचाई पर, मान लिया जा है, कोई वैक्ती ऐसा है, जो अपने करियर के सबसे उचाई पर है, सबसे शीखर पर पहुंच गया है, तो उसको कहेंगे, कि वो बिलकुल अपने life में, करियर के sense में, वो ECMES पर है, तो ECMES TOP, PINACLE, A कैसेखते हो ना तो एनालोजी और सिमिलारिटी का मतलब हो गया समानता और फिर समरुपता तो इसको ध्यान में रखना है लग अनालोजी का मिनिंग यहां पर अप्रेज लास्ट में मैं आप लोगों को दूँगा एक टास्क है ना और आपको क्या करना है उस टास्क को मतलब दो ऐसे वर्ड्स को मैं दूँगा जिसके बीच आपको क्या करना है जो कन्फूजन होते हैं दोनों के बीच और दोनों के बीच क्या फर्क होता है इसको समझते हुए और हो सकता है कभी कभी मैं बिना confusing वाला word को दे दूँ है ना किसी एक word को दे दूँ कि आपको बताना है किसके बीच के meaning क्या है फर्क क्या है है ना देखते जाओ फिर यहां पर हो गया analogy जिसका मतलब होता है similarity समरुपता समानता है ना फिर यह है appraise appraise का मतलब होता है estimate value of क्य कि की मत अंकना फिर कि मुल्यांकन करना फिर allocate allocate का मतलब होता है earmark अफिर set aside सेट असाइड हम लोग देख चुके हैं पहले ही कब जब हम लोग देख रहे थे आपका frazal verbs है ना इसमें भी आयए था set aside तो इसका मतलब होता क्या allocate का मतलब earmark होता है फिर set aside होता है जिसका 70 کرना है ना बांटना बांटना मतलों मिठाइ bou reception जीसे नहीं मतलब मान लिया जाए आपके चार अलग अलग काम हैं और आपको पैसे लगाने हैं चारू चीजों और अलग से रखना है ना जिसे बहुत लोग क्या करते हैं अपनी जवानी में पैसे कमाते है तो बड़ाब करते है थोड़े बहुत fund को set aside करके रखतें बचा करके रखतें हिए बुड़ापे में काम आये तो उसी को किता है allocate year mark set aside ठीक है फिर यहां पर देख लो यहां है अडाज अडाज का क्या मतलब होता है अडाज का मतलब होता है wise saying और फिर प्रॉबर्ब तो इसका अर्थ होता है कहावत और फिर लोकुक्ति कह सकते हो wise saying मतलब लोकोक्ति प्रुवाव का मतलब कहावत तो अराज का मतलब ही होता है कहावत और फिर लोकोक्ति फिर देख लो यहाँ पर यहाँ पर है एड़वर्सिटी एड़वर्सिटी का क्या रत होता है एड़वर्सिटी का मतलब होता है पावर्टी और फिर मिस फर्चुन जिसका ही दुर्भागी कह सकते हो, विपत्ति कह सकते हो, आपदा कह सकते हो, मिसीबत कह सकते हो, तो ये सारे इसके मिनिंग होगे adversity के, ये सारे word पहले आ चुके हैं, पिछले बहुत सारे series में, यहाँ पर है abundance, 10 का मतलब होता है, abundance संपत्धी के सेंस में तो अफ्लुरुएंस का मिनिक हो गया यहां पर सन्भ४्धी धन अफिर어야 right नि southwest ने भी सेंस में ठेक एक का मतलब कोनए अब बैंडैनीट फिर यही वाला वड़ आगया आपका है ना इदेन तो दोस्मुक्ति कर देना किसी को किसी को माफ कर देना दोस्ते मुक्ति कर देना है ना कि चलो तुम दोस्मुक्त हो तुम दोसी नहीं हो है ना एब्जॉल्ब कहलाता है वो फिर से एक बार फिर से क्या मतलब हम लोग मिनिंग देखते जाएंगे एक करके और इसके साथ जो सेंट में यहां दिया it was alleged by her enemies, मतलब उसके दुस्मनों के दौरा उसे alleged किया गया था, मतलब अभियोग किया था, उस पर आरोप लगाया गया था, किस चीज़ का, that she has misappropriated the money of the trust, कि जो trust है, जो संगठन है, उसके money को उसने misappropriate किया, इस चीज़ का alleged किया उसके उपर उसके दुस्मनो misappropriate किया, misappropriate वर्ड भी पहले आ चुका है, additional वर्ड में, आप लोग एक वर्ड को पढ़े होंगे, और उस वक्त भी मैं सायद बताया था, कि embezzle एक वर्ड होता है, क्या होता है, एक वर्ड, embezzle, इस वर्ड का मिनिंग क्या देखे थे हम लोग, तो इसका मिनिंग देखे थ हे rollsay करना, है न गबन करना, कैसे हो, दुरुप्योग करना, दूसरे का माल को खा जाना, है न, जिसे नेता लोग करते हैं, तो embezzle करते हैं, मतलब किसी फंड का किसी स्कीम में कोई फंड आया हुए है, कोई पैसा आया हुए है, तो उसको खा जाते हैं, उसकी पैसे को, तो कि इसका सिनानिम है मिस अप्रोप्रियेट का मतलब भी होता है दुरुप्यों करना पैसों के साथ समझ के आप तो अच्छे से अब जला देखो यहां पर मैं कुछ आपको एक पॉइंट बताने वाला हूं यह यह वर्ड है मिस अप्रोप्रियेट माल लिया जाए एक्जाम में पर दिया रहे एप्रोप्रियेट एप्रोप्रियेट मतलब उप्यूक्त भी होता है है ना उप्यूक्त होता है और फिर उचीत भी होता है लेकिन मालों कि वहां पर उस सेंस में ना दे मिस अप्रोप्रियेट का सिननीम में एक आप्शन एप्रोप्रियेट रहे तो आपको क क्या लगेगा इसको देख करके आपको यहीं लगेगा न की एप्रोप्रियेट इसका एंटरियम हो सकता है क्योंकि मुस यहां से हटा दिया गया है तो इसका ही एंटरियम नहीं है मेस् आप्रोप्रिय intentional कोई इन्टरियम नहीं है इसका.. नीम ही है जिसका मतलब भी होता है हडपना तो मिस एप्रोप्रियेट और एप्रोप्रियेट दोनों का मतलब होता हडपना हेर फिर करना समझ गये तो मिस को यहां पर missing दिख पार करके यह नहीं सोचना है कि इसका यह एंटर नेम हो गया तो यह दोनों सेम ही वर्ड हैं चाहे miss appropriate यूज हो चाहे appropriate यूज हो बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं जो दिखने में लगते हैं कि एंटर नेम एक दूसरे के लेकिन होते नहीं और मैं कई बार ऐसे वर्ड क के बारे में यहां पर एक में मतलब मतलब होता है पिनेकल होता है अपक्स होता है जिसका होता है चरम बिंदू शेखर होता है है यहां पर यहां पर दिया है once at the acme of his political career मतलब एक बार उसके पॉलिटिकल करियर के चरम बिंदू पर मतलब जब वह शीखर पर था अपने पॉलिटिकल करियर में तब क्या हुआ once at the acme of his political career मतलब एक बार वो क्या था अपने political करियर के चरम बिंदू पर था लेकिन यहाँ पर क्या है now he is at nadir लेकिन वह अब क्या है बिलकुल निम्न बिंदू पर है मतलब उसका पतन हो चुका है तो यहाँ पर देख लो acme का एक और भी word आप लोग देख चुके हो पहले ही जिसको कहते है जैनित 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 और इसी का उल्टा होता है इसी का उल्टा होता है नादिल तो जैनित का मतलब होता है बिलकुल उचाई पर और नादिल का मतलब होता है बिलकुल निम्न बिंदू पर मतलब पतन को भी यह सो कर रहा होता है जैनित सो कर रहा होता है बिलकुल ही उसके चरम बिंदू को बिल्कुल ही जब कोई वैक्ति सक्सेस पा लेता है तब कहते हैं कि वो बिल्कुल अपने लाइफ के जैनित पॉइंट पे हैं समझ गे तो यहां पर क्या कह रहा है कि अपने पॉलिटिकल करियर में एक बार बहुती सीखर पर था अूछाई पर था और अभी वो क्या है बिल्कुल निमनी बिंदू पर है मतलब उसका पॉलिटिकल करियर बिल्कुल ही बरबाद हो चुका है वो बिल्कुल नीचले स्तर पे पहुँच चुके हैं अब आगे देखते हैं, यहाँ पर एनालोजी, एनालोजी का मतलब सिमिलारिटी, जिसका मतलब क्या होता है समानता और समरुपता, यहाँ पर क्या दे रखा है, यहाँ दिया है दा एनालोजी बिट्विन दा सिक्यूरिटी प्रॉब्लम्स ऑफ इंडिया और पाकिस्तान इस Uncalled for, हमने तो पढ़ चुका है, पहले ही किसी को, call for, पिछले क्लास में भी आ चुका है, आपका call for एक phrasal verb होता है, इसका मिनिंग आप लोग बता दो मुझे कमेंट में, और call for कई बार आ चुका है वैसे तो, अब जरा देखते हैं, क्या यहाँ पर बताया है, बोड है कि द समानता है, है ना, दोनों के security problem में, is uncalled for, अब क्या होगी uncalled for का मतलब यहाँ पर, तो इसका मतलब है, अनुचित, है ना, अनावस्यक, unwanted जिसको कहते हैं, तो यह uncalled for है, मतलब अनुचित है, अनावस्यक है, क्या अनावस्यक है, जो समानता है, इंडिया और पाकिस्तान के ब करके यह बिल्कुली unwanted है, बिल्कुली अनुचित है, बिल्कुली अनावस्यक है, तो याद रखना uncalled for का मतलब होता है, अनुचित होना, अनावस्यक होना, unwanted होना, तो ध्याँ रखना inology का मतलब होता है, similarity मतलब समानता पिर समरूपता, अब आगे बात करते हैं, pię ή यह है इक difficult to appraise the efforts in true spirit if the results are not favorable मतलब मैं आपको बताता हूँ माल या जाए कोई आप में से एक ऐसे स्टूडेंट है जो बहुत जादा मेहनत करते हैं बहुत जादा मेहनत करते हैं लेकिन लास्ट में आपको result मिलता है ऐसा कि बिलकुली आपके अनुकूल नहीं है आपके मेहनत के favor में न नहीं है है ना मतलब बिलकुल ही विपरित है तो कोई अनुमान नहीं लगा सकता कि आपने कितना effort लगाया है है तो किसी माल या जाक को व्यक्ति बहुत जादा effort लगाता है और उसका जो result आता है वो बहुत ही positive आता है तो हम लोग कह सकते हैं कि हाँ वह बहुत अच्छे level का कि preparation वो किया होगा लेकिन अगर जश्ट उल्टा हो तो हम लोग estimate कर सकते हैं क्या उसके effort को हम लोग बताई नहीं सकते हैं लगेगा कि नहीं ये बंदा मेहनत नहीं किया होगा ऐसे ही लोग आकते भी हैं तो यहीं चीज़ यहां पर भी कह रहा है कि यह बहुत ही मुश्किल है difficult है to appraise the efforts in true spirit मतलब कोई वैक्ती कितने effort लगाया है उसका appraise करना उसका मुल्यांकन करना उसके किमत को आकना बहुत ही मुश्किल है अगर result उसके favorable में नहीं आता हो उसके अनुकुल नहीं आता हो तो हम लोग उसके effort को आख नहीं सकते उसको major नहीं कर सकते सम मतलब जोश होता है ना मतलब इसको कह सकते हो कि बिलकुली जोश ये कोई काम करे तो उसको कहते हैं कि full spirit के साथ वो काम कर रहा है यहां पर in true spirit का क्या आर्थ होता है तो इसका मतलत होता है सची लगन से सची लगन से और फिर सची भावना से कौन कितना efforts लगाया है उसका मु ठीक है फिर यहाँ पर देखते हैं अलोकेट तो ध्यान रखना अपरेज का मतलब होता है estimate value of जिसका मतलब क्या होता है कीमत आकना किसी चीज का फिर मलांकन करना यहां पर allocate allocate का मतलब येर मार्क set aside funds जिसका मतलब होता है वंटन करना किसी विशेश पर्योजन के लिए किसी पैसे को रखना और फिर बाटना पैसों को तो मैं पहले पता चुका हूँ कि सेंस में बाटने की बात कह रहा है यहां पर देखलो इससे समझ जाओगे इस वाले सेंटेंस से यहां दिया है दा प्राइम मिनिस्टर हाज अलोकेटेड अ हीूज सम फोर अपलीफ्ट अफ दोस लिविंग बिलो पावर्टी लाइन यहां पर बोड़ा की जो बीपियल लाइन से नीचे होते हैं जो गरीबी रेका से बिलकुल नीचे होते हैं उसके अपलीफ्टमेंट के ल समझ गए मतलब अवंटन किया है किलियर यहां पर अलोकेट येर मार्क सिट साइट इन सब का मतलब होता है आफिर बांटन करना फिर यहां पर देख लो 26 नमबर में अडास का मतलब होता है वाइज सेइंग और फिर प्रोवर्ब्स मतलब जिसको कहते हैं कहावत लोकोक्ति है ना तो इसका यह मतलब होता है अडास का मतलू को ती फिर यहाँ पर क्या दे रहए वी एव ओफन हट्ड़ दा अडास प्राइड हैट अफ आ फॉल देख लो यहाँ पर जो प्राइड है प्राइड हैस फॉल है यह बिल्कुरी लैटिन या ग्रिक वर्ड होगा है का मतलब होता है है ना जैसे इसे वर्ड काफी बार आप लोग देखोगे खासकर एक्सपियर वगरा के जब आप लोग पढ़ोगे बुक्स को तो आपको पता चलेगा इस तरीके के वर्ड यूज होते हैं है थिंक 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 क इसको लगता है कि मैं पांच शे बार उसको पढ़ा हूं इतना मस्त वह बुक को लिखा गया है आपके थिंकिंग के उपर ऐसे बताया जाता है कि जैसे आप सोचते हो वैसे ही आपकी डेस्टिनी तै होती है और आप जीवन में उसी तरीके से आगे बढ़ते हो तो इस बु इसमें थोड़े से वर्ड जो है ना यूज किये गए हैं तो वह सारे वर्ड थोड़े से डिफिकल्ट लेवल के हैं क्योंकि ग्रिक और लैटिन वर्ड बहुत जादा मिलता है तो आप वैसे भी डिक्सिनेरी का यूज करोगे तो पता चल जाएगा सेंटेंस बहुत लंब लंबे लिखे गए उसमें तो यह भी है कि उसको समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है लेकिन एक दो बार उसको पढ़ लोगे ना तो मजा जाएगा आपको उसके जो कॉंटेंट है उसको ले करके उसको ग्रहन करके आप बहुत जादा खुश होगे मतलब हो सकता है आपके थिंकिंग प्रोसेस को चेंज कर दे तो बहुत ही शांदार बुक है इसको जरूर पढ़ना लाइफ में एक बार अब जरा बात करते हैं देख लो अडास का मतलब मैंने बताया वाइस सेंग और फिर प्रोवब इसका मतलब लोकोक्ती होता है और फिर कह सकते हो इसको कहावत है ना यहां पर है we have often heard मतलब हम लोग अक्सरी ऐसा सुने हैं किस अडास को किस लोकोक्ती को किस मुहावरे को इस वाले मुहावरे को प्राइड है अफॉल इसका हिंदी मिनिंग क्या होता पता है इसका हिंदी मिनिंग होता है उंचे बोल का मुह नीचा उंचे बोल का मुह ना कभी जूखता ही है तो इसका यह मिनिंग होता है तो यह कर रहा है कि इस अडास को हम लोग अफन सुन चुके हैं है ना ऐसा बताना चाहरा है फिर देख लो यहां पर है 27 नंबर में एड़वर्सिटी एड़वर्सिटी का मतलब पावर्टी और फिर मिस फॉर्चुन जि मुसीबत जो है वो क्या करता है ब्रिंग्स आउट करता है अक वैक्ती में छुपे हुए जितने सारे गून है उसको बाहर निकालता है मुसीबत है ना बहुत बार ऐसा होता है कि लोग कंफर्ट जोन में रह रह करके बहुत ही मतलब पैर पसार करके खाएंगे मेहनत नहीं क लगता है कि नहीं इस तीज़ को मुझे चीव करना ही करना है तो यही इस तीज़ को कह रहा था कि एक वैक्ती में चुपे हुए गुणों को बाहर निकालता है तो एडवर्सेटी का मतलब हो गये यहां पर मुसीबत कह सकते विपत्ति आपदा दुरभाग इस सारे मिनिंग होते हैं फिर यहां पर अफ्लुएंस यहां पर अफ्लुएंस अफ्लुएंस का मतलब होता है अफिर वेल्ड जिसका मतलब प्रचूरता होता है बहुत ज्यादा अधिकता होता है वेल्ड का मतलब धन दौलत होता है धन संपती भी इसका मतलब होता है यहां पर क्या दिया है Affluence in his life made him forget the value of character मतलब बहुत ज़्यादा प्रचूरता है उसके life में बहुत ज़्यादे पैसे हैं उसके life में उसको उसने क्या कर दिया मतलब उसके वज़े से वो भोल चुका है किसके value को character के value को उसके मुल्ली को वो भोल चुका है बतलो चरित्र के मुल्ली को वो भोल चुका है किसके वज़े से बहुत ज़्यादा पैसे होने के वज़े से वो भोल चुका है ऐसा यह बताना चाहरा है फिर यहाँ पर ample ample का मतलब होता है abundant, मतलब बहुत अधिक मातरा में होना, अधिकता में होना, प्रचूरता में होना, यहां दिया है, there is an ample stock of nuclear weapons in the arsenal of superpowers, तो जितने सारे countries हैं, जो super power हैं, उसके arsenal में, arsenal का मतलब होता है, इसको क्या कहते हो, आप लोग सस्त्र ग्रह कह सकते हो हैं, जहां पर सस्त्र को रखे जाते है तो super power country जितने होते हैं, उसके सस्त्र ग्रह में, जहां पर रखने वाले, मतलब सस्त्र को रखने वाला जो स्थान होता है, वहां पर बहुत ही अधिक nuclear weapons का stock होता है, यह बताना चाहरे हैं, तो ample stock का मतलब बहुत ही अधिक मातरा में stock होना, है ना, abundant होना, प्रचूर होना, super power के arsenal में, तो समझगे हैं, यहां पर इस चीज़ को भी धियान रखना कि arsenal का मतलब होता है, कि ऐसा place जहां पर हम लोग सस्त्र को रखते हैं, जिससे बहुत सारे weapons को रखते हैं, फिर यहां पर देख लो, यह है absolve, absolve का मतलब होता है pardon, और फिर exonerate, जिसका meaning होता है, किसी को मा मुक्त करना, माफ कर देना, यहां पर दे रखा है, at last, मतलब अंतिम में, he was absolve, उसे क्या किया गया, माफ कर दिया गया, आरोप से मुक्त कर दिया गया, from the charge of, मतलब किस चीज़ के आरोप से, of misconduct to his officers, कि वो अपने officers के साथ misconduct किये थे, मतलब, misconduct का मतलब होता है, अच्छा आच्रन नहीं करना, तो अच्छे आच्रन नहीं करने के sense में यहां पर बता रहा है, कि वो अपने officer से जो अच्छे आच्रन नहीं किया गये थे, उसके लिए उसे आरोपित किया गया था, उसके उपर charge किया गया था, उस चीज़ से उसे मुक्त कर दिया गया है, एब्सॉल् आपको लगने लगे कि आप भोल रहे हो तो आप क्या कर सकते हो आप वीडियो को पुना देख सकते हो और कमेंट में लिख भी सकते हो कि कितने बार आपने इस वीडियो को देख लिया है इससे आपको पता चलेगा आपका वहाँ पर अकाउंट बना रहेगा एक तरह से कह सकतो हिसाब किताब रहेगा वहाँ पर कि आपने किस वीडियो को कितने बार देखा है इसलिए मैं एक वीडियो में बताया था how to learn vocabulary में कि किस तरीके को आपको follow करने चाहिए वकैब लर्निंग में एक बार फिर्चे दुरा देता हूं देख लो सबको अलेस का मतलब होता है चार्ज करना without proof मतलब आरोप करना किसी के उपर अभी योग लगाना किसी को दोस लगाना है फिर यहाँ पर एकमे का मतलब टॉप होता है पिनेकल होता है अपैक्स होता है और एक वर्ड बताया जैनित होता है जिसका अर्थ क्या होता है बिल्कुल ही चरम बिंदू पर होना बिल्कुल ही शिखर पर होना फिर एनालोजी एनालोजी का मतलब होता है सिमिलारिटी जिसका अर्थ होता है समानता और फिर समरूपता जैसे इंडिया और पाकिस्तान के प्रॉब्लम समान है फिर अप्रेज अप्रेज का मतलब estimate value of मतलब किसी के कीमत को आखना किसी के कीमत को मुल्यांकन करना फिर allocate allocate का मतलब year mark होता है set aside funds होता है फिर adversity adversity का अर्थ क्या होता है देख लो एडवर्शीटी का मतलब poverty और फिर misfortune जिसका अर्थ होता है आपदा दुरभागी कह सकतो मुसीबत कह सकतो वीपत्ती कह सकतो यह सारे इसके मिनिंग होता है फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले है पार्ट नबर फोर्ट को ठीक है और आप लोग थोड़ा सा मनोबल बढ़ाओ आप लोग भूल मत जाओ कि मैं कितना मेहनत करता हूँ खेर मेरे साथ भी बहुत सारी प्रॉब्लम है जिसके वज़े से मैं वीडियो लगातार नहीं ला पा रहा था लेकिन कोशिश है हमारे की हम जल्दी से जल्दी सारे सीरिज को कम्प्लीट कर दें ठेक है मतलब चैनल पर किसी चीज की कमी नार है इंग्लिश में तो चलिए आज भी बहुत को सीके हैं हम लोग तो आज का क्लास ही रपप करते हैं थैंक्यू वेरी मच्च